Hello friends, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं piyush gajjar स्वागत करता हूँ आपका हमारे YouTube channel RADIANTCADCAM में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ सिंक्रोनाइज modelling. तो synchronous modeling सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। होम बार में यहाँ पे आता है सिंक्रोनाइज modelling. अगर आपके विंडो में शो नहीं कर रहा है तो आप ये एरो जो दिख रहा है यहाँ पे रिबन ऑप्शन है, वहाँ पे आप इसे स्टार्ट करवा सकते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि synchronous modeling जो है इसके बहुत सारे कमांड है, ये आप देख सकते हो। तो अगर ये सारे कमांड मैं एक वीडियो में कवर करूँगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो इसके पार्ट कर करके मैं वीडियो में रखूँगा, तो आप सारे पार्ट देखिए बिना स्किप किए। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है मूव face. कोई भी face सिलेक्शन करके आप उसे मूव करवा सकते हैं। जैसे कि मैं ये होल को मूव करवा रहा हूँ, कौन से डायरेक्शन में, यहाँ से आप डायरेक्शन चेंज करवा सकते हैं, जो भी डायरेक्शन में आपको करना है। यहाँ से मैं इसे ऐसे ड्रैग करके लेके जा रहा हूँ कि मुझे 20 या 20 अदरवाइज 25 एम एम इसे मूव करना है, तो ये यहाँ से सीधा यहाँ पे मूव कर लेगा। ये ओके, ये आप देख रहे हो इसने मूव कर दिया। उसके बाद आता है ऑफसेट रीजन। ऑफसेट रीजन में आप कोई भी face पकड़ के उसे ऑफसेट कर सकते हैं। जैसे कि ये face मुझे टू एम एम का चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए। ये देखो फ्रेंड्स, ये पूरा टू एम एम अब तक आ रहा है। आपको जितना ऑफसेट देना है आप यहाँ से ऑफसेट इसे दे सकते हैं। ये ओके, ये हो गया ऑफसेट face. उसके बाद आता है रिप्लेस face. कोई भी face को आपको रिप्लेस करना है, जैसे कि ये face मैं ये face के साथ रिप्लेस करवा रहा हूँ, तो ये यहाँ पे रिप्लेस करके दे देगा, सो रिजल्ट। उसके बाद अगर आपको डिस्टेंस मेंटेन करना है, यहाँ से मैं फाइव एम एम दे रहा हूँ और इसे हम लोग कर देते हैं रिवर्स साइड, तो ये आपको ये face से ये face five M M distance maintain करके दे देगा। आपको जो भी डिस्टेंस चाहिए यहाँ से आप उसे दे सकते हो। ये हो गया रिप्लेस face, ओके।
उसके बाद आता है डिलीट face. पर्टिकुलर कोई भी face आप इसे पकड़ के डिलीट कर सकते हो। जैसे कि मैं ये होल को ही डिलीट कर रहा हूँ, ये मैंने दो face और पकड़ी है और ये मेरा होल ऐसे जो काउंटर बोर होल था मेरा सिंपल होल हो जाएगा। और अगर हम लोग ये face भी साथ में पकड़ लेते हैं तो ये मेरा पूरा होल वहाँ से रिमूव हो जाएगा, ये डिलीट हो गया। उसके बाद आता है पुल face. यहाँ पे रिसेंटली यूज़ में दिखा रहा है, मैं यहाँ से दिखाऊंगा आपको पुल face. तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा कि ऑफसेट रीजन और पुल face में क्या फ़र्क है। काफ़ी सारे बंदे ने मुझे बोला है सर ऑफसेट और, और पुल face सेम ही वर्क करता। नहीं, ऐसा नहीं है, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ से ऑफसेट रीजन ले लेते हैं। जैसे कि ये face को मैं ऑफसेट कर रहा हूँ, आप देख सकते हो ये ऑफसेट कर रहा है, मेरा जो चैम्फर है उसका लेंथ कम हो रहा है। और यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ पुल face, ये face को मुझे पुल करवाना है तो ये फ्रेंड्स ये तरीके से वर्क करता है। ओके, तो ये कुछ इस तरीके से वर्क करेगा पुल face. यहाँ से मैं अंडू कर रहा हूँ। उसके बाद आता है रिसाइज face. रिसाइज face आप कोई भी ओडी हो गया, आईडी हो गया, या कोई होल है आपके पास, उसके डायामीटर में चेंजेस करने के लिए रिसाइज face यूज़ कर सकते हैं। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, जैसे कि ये डायामीटर है मेरा 14 mm का, तो यहाँ पे बाकी के भी ये जो चार छः होल है मेरे पास, ये भी यही डायामीटर के हैं। तो मुझे अगर सारे होल को सिलेक्ट करना है, यहाँ से इक्वल रेडियस पे क्लिक कर दे, सारे होल सिलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ से आपको जो भी चाहिए, जैसे कि आ, मैं इसको कर रहा हूँ 16 mm का, सो रिजल्ट ये ओके। अब आप देख सकते हैं वापस रिसाइज फेज में जाके हम लोग चेक करेंगे तो ये मेरा 16 mm के सारे होल हो गए। इक्वल रेडियस पे क्लिक करेंगे, ये आप देख सकते हो मेरे सात होल 16 mm के हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा पार्ट वन, कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।